नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेंद्र कुमार। इससे पूर्व जैसे हम चर्चा कर रहे थे भी हमारा चल रहा था टॉपिक BA Part1st का चित्रकला का, तो जिसका टॉपिक चल रहा था हमारा विषय तथा विषय वस्तु के। अब इस विषय वस्तु के अंतर्गत जो उसके तीन अवस्थाएं बताया था, जो तीन महत्वपूर्ण अवस्थाएं होती है, और पहला था जैसे चुनाव यानी कि सिलेक्शन, कि किस तरह से विषय का सिलेक्शन किया जाता है। जो सबसे सरल पोर्शन है वो सिलेक्शन पार्ट, किसी भी चीज़ को हमने देखा, देख के उसको टॉपिक को तय करके उसको आधार पे काम करना। और दूसरा जो इसका अवस्था थी, इसका महत्वपूर्ण वो है, वो है सुव्यवस्था यानी अरेंजमेंट करके। तो किसी भी चीज़ को हम अरेंजमेंट करके, चाहे वस्तुओं को, बर्तन को, फ्रूट्स को, सामान को जो रख के और उसको हम विषय के रूप में अंकित करते हैं। जिसके अंदर जैसे मान लो महत्वपूर्ण जो चीज़ बताया गया था वो थी कि वस्तु चित्रण, जिसको बोलते हैं हम स्टिल लाइफ, और दूसरा है प्रकृति चित्रण। तो प्रकृति चित्रण के अंदर से हम कुछ एक पार्ट को जो भी हमें अच्छा लगता है, जो सुंदर दिख रहा है, उस पार्ट को हम चित्रित करते हैं। तो it's mean वो क्या हुआ, हमारा अरेंजमेंट किया हुआ वो सब्जेक्ट हो गया, जिसको हमने अरेंज किया और वो सुंदर लग रहा है, किस तरह से हमने उसको सुंदर, पहले सुंदर के रूप में उसको अरेंज किया, सुव्यवस्थित रूप से उसको अरेंज किया। उसके बाद में उस चीज़ को हमने पेंट किया यानी कि ड्रॉ किया, चाहे वाटर कलर में कर रहे हैं, ऑयल में कर रहे हैं, जो भी माध्यम है, तो वो हमें सुंदरता के लिए और हमारे एस्थेटिक जो सेंस है, एस्थेटिक आनंद है, उसके लिए हम उस चीज़ को बनाया, पेंटिंग बनाते हैं। तो ये दूसरी जो चीज़ सब्जेक्ट का जो व्यवस्था है, महत्वपूर्ण जो चीज़ थी, उसमें दूसरी रही है सुव्यवस्था या अरेंजमेंट। और तीसरी जो है वो है स्पष्टीकरण यानी एक्सप्लेनेशंस। अब इसके अंतर्गत क्या है, जैसे कोई भी कलाकृति बनाते समय स्पष्टीकरण की भी आवश्यकता होती है, और जिस भी विषय वस्तु को बनाया जा रहा है तो सबसे पहले उसका विचार आता है कि वह क्यों बनाया जा रहा है, इत्यादि आदि आदि। मतलब जैसे मान लो कोई भी सब्जेक्ट को हम चुन तो लिया, हमने अरेंज भी कर लिया, लेकिन अब उसके साथ ही हमें उस आर्टिस्ट के, उस कला के विद्यार्थियों के मन में एक ही फीलिंग आती है, विचार आएगा कि वह क्यों बनाया जा रहा है। यह एक ऐसी कला है जो मानव मन, मानव के मस्तिष्क में उपजती है। और इसके जैसे क्रोचे ने भी अपनी, इससे पूर्व क्रोचे ने बताया था अपने, तो क्रोचे ने भी अपनी प्रमाणिक युक्तियों के आधार पर ये सिद्ध किया कि कला का संबंध वस्तुनिष्ठ न होकर आध्यात्मिक व आंतरिक है। ये महत्वपूर्ण चीज़ ध्यान देने की बात है एक आर्ट के विद्यार्थियों को कि जो भी कला का निर्मित होती है तो वो ठीक है, सब्जेक्ट बनता है वो बाद में, लेकिन सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ क्रोचे जो मानता है तो वो कहते हैं कि कला, वो कहते हैं कि कला का संबंध वस्तुनिष्ठ यानी कि जो कोई वस्तु है वो नहीं होकर एक आध्यात्मिक और आंतरिक है। तो ये हमारे आत्मिक है, आंतरिक है और आध्यात्मिक आंतरिक है और सौंदर्य को क्रोचे मानस जात मानते हैं या मानते थे। उनके अनुसार विषय, रेखाएं, रंग, उनकी टोन आदि सब भी कुछ केवल कलाकार के मस्तिष्क में होते हैं, जिन्हें एक चक्षुष यानी चाक्षुष वास्तविकता यानी विजुअल रियलिटी देनी होती है। तो कोई भी चीज़ अगर पेंट होती है, ड्रॉ होती है, या जो सब्जेक्ट के रूप में हो, चाहे वो अरेंजमेंट के रूप में हो, सिलेक्शन के रूप में हो, है ना, तो वो जो भी चीज़ बनेगी वो सबसे पहले हमारे मन में, हमारे मस्तिष्क में, हमारी आत्मा के अंदर उसका निर्माण होता है और उसी के अनुसार हम कलर्स वगैरह जो चीज़ लगानी होती है वो लगाते हैं। तो प्राचीन, जैसे इसके बारे में कहते हैं, प्राचीन गुफा गुहावासियों से, मानव से लेकर आज तक कला का जो सृजन अबाध गति, निर्बाध गति से चलता आ रहा है। और कला कभी गुफाओं की दीवारों पर, तो कभी कागज़ पर, कभी कपड़े पर, कभी ताड़ पत्थरों पर और भूमि चित्रों के रूप में सदैव ही सतत रूप से बनती चली आ रही है। और आज इस अमूल्य निधि को मानव सभ्यता के विकास क्रम की गाथा के साथ जोड़ते हुए भी इसे हमारे पूर्वजों की अमूल्य धरोहर के रूप में स्वीकार करते हैं। और इन महत्वपूर्ण कालों में जो समय के जो काल निकले कला के, उसमें कला की विषय वस्तु भी भिन्न भिन्न रही है। और आदिकाल से आज तक विभिन्न जो उद्देश्यों की पूर्ति के लिए कलाकृतियों का सृजन किया जाता रहा है। मनोवैज्ञानिक, ऐतिहासिक, धार्मिक, राष्ट्रवादी, प्रकृति आदि अनेक विषयों ने कलाकृति को विविध आदान प्रदान आदान आधार प्रदान किए हैं। और आदिम कलाकृतियों में आदि मानव का जीवन व रहन सहन ही स्थायित रूपायित हुआ। तो मिस्र के पिरामिडों का सृजन मृतकों की याद में, याद को समर्पित करने के लिए किया गया। दूसरी ओर यूनानी जो शास्त्रीय कला यथार्थ के आदर्शों को शास्त्रीय नियमों में बांधकर प्रस्तुत की जाती रही। वहीं यूरोपीय जो कला, वेस्टर्न की जो कला वर्षों तक ईसा मसीह और धार्मिक विचारों से ओतप्रोत रही। तो दूसरी तरफ भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष वहाँ के निवासियों के कला वैभव की गौरव गाथा कहते हैं। <clears throat> तो अजंता की गुफा, मंदिर भगवान बुद्ध और बौद्ध धर्म को ही समर्पित हैं। राजस्थानी पहाड़ी लघु चित्रण शैलियाँ की कलाकृतियाँ भगवान श्री कृष्ण के विविध रूपों की झांकी प्रस्तुत करती है। और इसी प्रकार भारतीय कला की विषय वस्तु आध्यात्मिकता से ओतप्रोत रही है। तो दूसरी ओर जैसे उसके बाद में उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में यूरोपीय कला में प्रकृति हावी रही और धार्मिकता जाती रही, कम हो गई। कला आगे चलकर वस्तु निरपेक्ष होने लगी, यानी कि एब्स्ट्रैक्ट, तथा विषय वस्तु होते हुए भी सूक्ष्मता की ओर बढ़ने लगी। तो इस तरह से इस समय कला की जो आंतरिक गुणों पर बल दिया जाने लगा, अर्थात दिखाई देने वाले बाह्य संसार का स्थान आंतरिक गुणों ने ले लिया। यानी कि एक आर्टिस्ट है, जो चित्रकार है, कला का जो विद्यार्थी है, कला का पारखी है, वो समय के अनुसार चेंज उसके अंदर आता गया। तो वो कहीं पे तो वो बाहरी जो जिसको कहते हैं हमारे प्री हिस्टोरिक से लेके और आज तक कहीं पे वो बाहरी जो सब्जेक्ट थे उनको ले रहा है, कहीं पे जानवर को लिया, कहीं पे मनोवैज्ञानिक लिया, कहीं पे ऐतिहासिक हो जाते हैं चित्र, कहीं पे धार्मिक हो जाते हैं, कहीं पे राष्ट्रवादी हो जाते हैं, कभी तो कभी प्राकृतिक हो जाते हैं। उसी प्रकार से मान लो मिस्र के अंदर वो मृतकों की याद में चित्र बने तो उनको समर्पित रहे, और पश्चिम में जो यूरोपीय हैं वहाँ पे ईसा मसीह और धार्मिक विचारों से ओतप्रोत रहती है बाद में कला। तो भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेषों और वहाँ के निवासियों के कला वैभव की भी गौरव गाथा कहते हैं। दूसरी ओर जैसे जो अजंता के बारे में हम चर्चा करते हैं, अजंता बौद्ध धर्म से रिलेटेड रही। गुफा जो उसके मंदिर हैं, बुद्ध, सारे बुद्ध और बौद्ध धर्म को ही उन्होंने समर्पित किया। तो उसके बाद जैसे मान लो राजस्थानी है, पहाड़ी है, लघु चित्र शैलियों की कलाकृतियाँ भगवान श्री कृष्ण के विविध रूपों की झांकी प्रस्तुत करती है। भगवान श्री कृष्ण है, राम से संबंधित है, रामायण संबंधित है। तो इस प्रकार जैसे भारतीय कला की जो विषय वस्तु वो आध्यात्मिकता से ओतप्रोत रही है। और 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में जैसे यूरोपीय कला में प्रकृति हावी रही और कहते हैं कि धार्मिकता जाती रही, उसके जगह बाद में नेचर और जो लैंडस्केप है, जो प्रकृति चित्रण है, उस पर ज़्यादा रहा। और उसके बाद में जो और आगे चलकर कला वस्तु निरपेक्ष होने लगी और विषय वस्तु होते हुए भी, मतलब विषय के जो सब्जेक्ट होते हुए भी सूक्ष्मता की ओर बढ़ने लगी, यानी कि हमारे जो आंतरिक गुणों पर बल दिया जाने लगा, अर्थात दिखाई देने वाले जो बाह्य संसार का स्थान आंतरिक गुणों ने ले लिया। और भारतीय कला का जो मूल मंत्र भी भौतिकतावादी जगत से आध्यात्मिकता की ओर प्रयाण है और यही विषय वस्तु कला को प्रोत्साहित करती है। आधार भले चाहे भौतिक रहा हो, परंतु उसकी जो प्रस्तुति आदर्शवादी धार्मिक आधार लिए प्रतीत होती रही है, चाहे उसमें वैष्णव, शैव, बौद्ध, जैन आदि धर्मों के प्रचार प्रसार के लिए कला को ही आधार बनाया गया। तो इस प्रकार जैसे लंबे समय तक कला में धर्म छाया रहा, परंतु यूरोप में प्रभाववादी आंदोलन के साथ ही कला में नवीन युग का सूत्रपात भी हुआ और सब्जेक्ट और जो चित्रकारों का जो नजरिया था वो एकदम बदल गया। और भारत में भी जैसे भारत में भी भारत भी इससे अछूता नहीं रहा और आज जैसे बहु बहुआयामी सृजन का दौर चल रहा है। तो व्यक्तिवादिता, सब तरह जैसे व्यक्तिवादिता है, स्वच्छंदता है और एक्सपेरिमेंटल यानी प्रयोगधर्मिता की धूम अलग अलग रूप से वो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। तो आधुनिक समसामयिक कलाकारों ने जैसे धर्म के आश्रम, आश्रय से ऊपर उठकर व्यक्तिगत सोच को महत्व दिया। अब आज के समय में क्या हो रहा है, आधुनिक चित्रकारों ने क्या किया, जो धर्म था, दर्शन था, धार्मिक ऐतिहासिक था, प्रकृति थी, उसको छोड़कर आर्टिस्ट व्यक्तिवादी हो गया, स्वच्छंदता हो गया और एक्सपेरिमेंट के आधार पर कार्य करने लगा और उसकी जो सोच को उसने अपनी खुद की जो सोच थी उसको उन्होंने ज़्यादा महत्व दिया और कला में नए प्रयोग की आवश्यकता को स्वीकार किया जा रहा आज भी जैसे। और श्रेष्ठता कलाकृति के अंतर्गत निहित रहती है, उसके अर्थसार या विषय वस्तु में नहीं। तो आज के जो समय, जो आधुनिक समय में जो समसामयिक कलाकारों ने जो धर्म के आश्रय से ऊपर उठकर व्यक्तिगत सोच को ज़्यादा उन्होंने महत्व दिया जाने लगा आज के समय में। और कला में प्रयोग की आवश्यकता को स्वीकार किया जा रहा है कि अलग अलग जो एक्सपेरिमेंट्स है, अलग अलग जो प्रयोग से वो किए जा रहे हैं तो उनको लोग स्वीकार रहे हैं। तो उसके जो अर्थसार है या विषय वस्तु में उन्होंने ज़्यादा इंटरेस्ट अब आज के समय में कई नहीं लेते हैं। और कलाकृति की जो श्रेष्ठता का मापदंड, उसके जो अंतर्गत निहित गुण है, ना कि बाहरी चकाचौंध या तकनीकी अथवा जोड़ तोड़ का प्रदर्शन। कला कभी भी किसी की काल में निरुद्देश्य नहीं रही है, वरन वह एक साधना रही है। ये महत्वपूर्ण ध्यान देने की बात है कि कला कभी भी जैसे किसी भी काल में निरुद्देश्य मतलब बिना उद्देश्य के नहीं रही, वरन वह एक साधना है। और भारतीय कला में सदियों तक मानव देह को अतिरंजित काल्पनिक धरातल पर चित्रित किया गया। देवी देवताओं के परलौकिक स्वरूप को प्रतीकों के माध्यम से काल्पनिक यथार्थ रूप यथार्थ रूप दिया जाता रहा। परंतु आज आधुनिक समसामयिक कलाकारों ने धर्म व यथार्थवादिता के आश्रय से ऊपर उठकर कला के आंतरिक गुणों को, अंतर्मन या आंतरिक गुणों को अपना लिया अपना लिया है और इससे भारतीय आधुनिक कला भी अंतर्राष्ट्रीय कलाधारा से जुड़ गई है। और आज की आधुनिक समसामयिक कला निरुद्देश्य कला सृजन नहीं है। इस प्रकार जैसे आधुनिक कला के अंतर्गत मुख्य तीन प्रकार की विषय वस्तुओं की प्रधानता देखी जा सकती है। अब जो वर्तमान में किस तरह के जो वस्तु हैं, विषय वस्तु, उनके क्या चलन रहा है। तो पहला जैसे कलाकृति के वस्तु निरपेक्ष स्वरूप का विचार किया जाए, कोई भी जो कलाकृति उसके वस्तु निरपेक्ष यानी एब्स्ट्रैक्ट रूप का विचार किया जाता है उसके आंतरिक गुण का। दूसरा, कलाकार के आत्मिक अभिव्यक्ता पर अभिव्यक्ति पर बल दिया जाता है। और तीसरा, कल्पना, कलाकार के कल्पना विलास को साकार करना कि कल्प, कलाकार के उसके कल्पना किस तरह की है। और प्रथम विचार को अपनाने वाले कलाकार वस्तु जगत के बाह्य स्वरूप के सादृश्य से अधिक उसके आधार पर विकसित प्रतीकात्मक चित्रण करना पसंद करते हैं। तो यानी कि कोई भी चाहे नेचर या कोई भी चीज़ को सिंबल रूप में उसको चीज़ को दिखाना ज़्यादा पसंद करते हैं, आजकल बल देते हैं। और दूसरी विचारधारा के कलाकार कलाकृति को सामाजिक महत्व की निर्मित न मानकर अपनी आत्मिक संतुष्टि की आवश्यकता पर बल देते हैं। तो ये तीसरा, दूसरा उसका महत्वपूर्ण विचार है आज के समय में। और तीसरी मान्यता वाले कलाकार कलाकृति के सौंदर्य पक्ष को महत्व देते हैं, उसके संदेशात्मक स्वरूप को नहीं। तो इस प्रकार आधुनिक कला में यानी कि आज जड़ सौंदर्य को प्रमुख विषय के रूप में मान्यता मिली है और ईश्वर, राष्ट्र व मानव निर्मित मूल्यों से ऊपर उठकर आंतरिक अनुभूति, यानी जो अंतर आर्टिस्ट है, कलाकार के हैं, मन में किस तरह की अनुभूति है, किस तरह की फीलिंग है, किस तरह के एक्सप्रेशन है, उसको ही सत्य मानकर चित्रण किया जा रहा है। और कला में यही सत्यानुभूति उसका आवश्यक अंग है। तभी कलाकृति के द्वारा शुद्ध विचार सृष्टि संभव है और उसी को सौंदर्य बोध कहा गया है और यही कला का व्यापक धर्म है। इस प्रकार हमारा जो आज ये टॉपिक था कि कला का विषय क्या है, तो ये शुरुआत से लेकर मैंने अब तक लास्ट तक आपको चर्चा के इसके बारे में बताया। अलग अलग जो पार्ट्स इसके प्रथम पार्ट, दूसरा पार्ट, तृतीय पार्ट, चौथा पार्ट और ये पांचवा इसका लास्ट अंतिम पार्ट के रूप में कि किस तरह से स्टार्टिंग से कला का क्या विषय रहा, सौंदर्य बोध, उसका क्या उद्देश्य है, किस तरह से अभिव्यक्ति, फिर उसका जो किस तरह से उसकी जो अवस्थाएं रही, चुनाव, सुव्यवस्था, स्पष्टीकरण, है ना। तो स्पष्टीकरण के अंदर इसका जो पूरा जो आ गया इसमें चाहे धार्मिक है, ऐतिहासिक है, नेचर है, वो सब चीज़ों का वर्णन किस तरह से समय के अनुसार चलता रहा और आधुनिक में आज इस समय में क्या इसका विषय के रूप में क्या इसमें किया जा रहा है, तो उसके बारे में हमने आधुनिक समय में जो जड़ सौंदर्य को के प्रमुख विषय के रूप में आज मान्यता मिली और इसको जिसे कला में यही सत्यानुभूति का उसका आवश्यक अंग बन गया और तभी कलाकृति के द्वारा शुद्ध विचार सृष्टि संभव है और उसी को सौंदर्य बोध कहा गया और यही कला का व्यापक धर्म है। धन्यवाद। इससे आगे हम चर्चा करेंगे अगले उस पर टॉपिक पे। धन्यवाद।